Good morning dear students, welcome all of you in this another class of classification of animal kingdom. Sorry, uh, आज थोड़ा डिले हो गया क्लास स्टार्ट करने में, थोड़ी टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई थी तो uh, मेरा सिस्टम कनेक्ट नहीं हो पा रहा था। <laughs> एनीवे बच्चों, <clears throat> यस बिल्कुल हेमंत, थोड़ा सा लेट हो गया हूँ मैं। So we have many students waiting here, लेकिन अभी क्योंकि ऑलरेडी लेट हो चुके हैं तो सबके नाम नहीं ले पाएंगे। और शुरुआत करते हैं हमारी क्लास की। आपको याद होगा पिछली क्लास में मैंने कॉर्डेटा के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स जो हैं वो सारे हमने डिस्कस किए। Fundamental chordate character, fourth chordate character, chordate में डाइजेशन कैसा होता है, ब्लड वेस्कुलर सिस्टम कैसा होता है, रेस्पिरेशन कैसा होता है, एक्सक्रीटरी सिस्टम कैसा होता है, उनमें किडनीज कैसी होती है, ये सारे पॉइंट्स हम डिफरेंट टाइप ऑफ किडनीज और ये सारे point we already discussed in our last class. Last में जो पॉइंट हमने डिस्कस किया था बेटा, that was about the temperature regulation. और जैसा कि मैंने आपको बताया कि सभी कॉर्डेट्स जो होते हैं वो कोल्ड ब्लडेड होते हैं एक्सेप्ट बर्ड्स एंड मैमल्स। बाकी सभी कॉर्डेट्स अपना बॉडी टेम्परेचर कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, लेकिन बर्ड्स और मैमल्स अपना बॉडी टेम्परेचर कंट्रोल कर पाते हैं। Okay, so that was the point about the thermoregulation. चलिए बच्चों, अब आगे आज शुरुआत करते हैं हम। और सबसे पहले मैं आपको ये समझाना चाहूँगा, सिखाना चाहूँगा कि हम किस तरह से कॉर्डेटा का क्लासिफिकेशन करते हैं। You know, हमारा ये लास्ट फाइलम है, that is the phylum Chordata. So if you start with that phylum, ध्यान से सीखेंगे, आज का लेक्चर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। So let's begin with that part. <clears throat> हाँ, वीडियो इज़ नॉट ब्लर बेटा, आप अपनी तरफ से थोड़ी कोशिश करें, वीडियो, uh, सही हो जाएगा। There is no problem at all from my end. थोड़ा सा इंटरनेट की स्पीड वगैरह देख लें, चेक कर लें, सब सही हो जाएगा बेटा, है ना। यस, आई विल ट्राई कि मैं अपनी स्क्रीन, uh, फुल रखूँगा। <laughs> बिल्कुल करेक्ट। चलिए, फाइलम कॉर्डेटा जो है बेटा, यू विल वंडर कि कॉर्डेटा में हमारे पास पांच क्लासेस है इन जनरल जो बड़ी फेमस है, fishes, amphibia, reptilia, aves, mammals, है ना। तो बेटा, अ, कभी आपने सोचा कि हम कॉर्डेटा का क्लासिफिकेशन किस बेसिस पर करते हैं? You will come to know कि कॉर्डेटा का जो ओवरऑल क्लासिफिकेशन है ना बेटा, that classification, classification is based on skeletal system. आज आपको पता चलेगा कि अरे भाई ये जो जितने भी fishes, amphibia, reptilia, aves, mammals, इनमें बाकी कैरेक्टरिस्टिक्स तो ऑब्वियसली हैं बेटा, बट जो एक, uh, हमने ये क्लासेस बनाए, हमने ये जो ग्रुप बनाए, मेन कॉर्डेट्स के ग्रुप बनाए बेटा, that group is based on skeletal system. आज आपको इस बारे में बहुत जल्दी पता चलेगा, ठीक है। So let me begin with the overall classification. एक बार मैं आपको सब कुछ समझाऊं कि मान लीजिए हमारे पास जो फाइलम कॉर्डेटा है, है, स्क्रीन की साइज़ के बारे में ज़रा आप बता दीजिएगा कि इज़ एवरीथिंग क्लियर, स्क्रीन की साइज़ सही है या नहीं।
हाँ, तो what I am telling you कि जो हमारे पास फाइलम कॉर्डेटा है ना बेटा, इस फाइलम कॉर्डेटा को हमने दो ग्रुप्स में डिवाइड किया है। Do you know that? Do you know? पहला ग्रुप जो है हमारे पास वो है बेटा प्रोटोकॉर्डेटा। देखो नाम से पता चल रहा है प्रोटोकॉर्डेटा। प्रोटो मतलब फर्स्ट, फर्स्ट कॉर्डेट्स जो थे, जो सबसे प्रिमिटिव हमारे कॉर्डेट्स थे, उनको हम प्रोटोकॉर्डेटा के नाम से जानते हैं। ओके, ये मैंने यहाँ आर लिखा है जो वी जैसा दिखाई दे रहा है। सो हमारे पास दो ग्रुप हैं कॉर्डेटा के, प्रोटोकॉर्डेटा और एक दूसरा जो ग्रुप है हमारे पास वो है बेटा you Chordata. सी, यू का मतलब होता है ट्रू। आज बहुत ध्यान से पढ़ना है और बहुत, अ, ध्यान से सीखना है बेटा आपको, है ना। सो, अ, हेमेंद्र ने बोला है कि, अ, स्क्रीन स्मॉल है बेटा, वो तो स्क्रीन तो आपके फ़ोन की छोटी होगी यहाँ, है ना, तो उस वजह से आपको स्मॉल दिखाई दे रहा है। ओके, फॉन्ट साइज़ को थोड़ा बड़ा <laughs> करने की आप चाहते हैं, चलो I will try even more, है ना, थोड़ा सा और हम इसको बड़ा कर सकते हैं। हमारे पास बेटा दो, ये लीजिए, हमारे पास दो ग्रुप हैं। एक ग्रुप है बेटा हमारे पास प्रोटोकॉर्डेटा और दूसरा ग्रुप है हमारे पास Urochordata. Can you see that हमारे पास यहाँ ये दो इस तरह के ग्रुप्स हैं, प्रोटोकॉर्डेटा एंड यूकोर्डेटा। You का क्या मतलब होता है बेटा? यू का मतलब होता है ट्रू। तो इसका मतलब ये हो गया कि you Chordata में हमारे ट्रू कॉर्डेट्स हैं और प्रोटोकॉर्डेटा में हमारे फर्स्ट वाले जो कॉर्डेट्स हैं बेटा वो आपके प्रोटोकॉर्डेटा में आएँगे। फर्स्ट, फर्स्ट मतलब प्रिमिटिव कॉर्डेट्स जो होते हैं। वेल, एक बात ध्यान से सुनना, यह है हमारा पास फाइलम कॉर्डेटा। कॉर्डेटा के फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है? नोटोकॉर्ड होनी चाहिए, फेरिंजियल गिल स्लिट्स होनी चाहिए और डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड होनी चाहिए। अब वो जो फोर्थ वाला कैरेक्टर है ना, टेल वाला, उसको बार बार डिस्कस नहीं करेंगे because as such वो फोर्थ नंबर का कैरेक्टर है। फंडामेंटल कॉर्डेट कैरेक्टर कौन से हैं हमारे पास? तो बेटा हमारे पास फंडामेंटल कॉर्डेट कैरेक्टर जो हैं वो जैसे कि आपको पता है नोटोकॉर्ड, फेरिंजियल गिल स्लिट्स और, आ, डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड, है ना। चलिए, तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो हमारे पास प्रोटोकॉर्डेटा है ये हमारे फर्स्ट कॉर्डेट्स हुआ करते थे, सबसे पहले वाले कॉर्डेट्स यही थे, फर्स्ट कॉर्डेट्स। तो ऑब्वियसली ये स्मॉल साइज़ के थे और क्योंकि ये स्मॉल साइज़ के थे तो वो जो नोटोकॉर्ड हुआ करती थी इनमें नोटोकॉर्ड, उस नोटोकॉर्ड से इनकी बॉडी को सपोर्ट मिल गया, है ना। उस, उस नोटोकॉर्ड से सपोर्ट मिल गया तो न इनके पास बोन्स थी न इनके पास कार्टिलेज थी। तो आपको ये पहला पॉइंट याद रखना है कि जो हमारे पास प्रोटोकॉर्डेटा के मेंबर्स हैं, इन प्रोटोकॉर्डेटा के मेंबर्स में किसी भी तरह की बोन्स और कार्टिलेज नहीं है। अब सी, अगर हम हमारे स्केलेटल सिस्टम पर ध्यान दें तो हमारे स्केलेटल सिस्टम में एक ये क्रेनियम होता है, क्रेनियम ब्रेन बॉक्स जिसे कहते हैं हम। पीछे एक वर्टिब्रल कॉलम होता है, है ना, वर्टिब्रल कॉलम। फिर हमारे पास ये गर्डल्स होती है, पेक्टोरल गर्डल, और नीचे की ओर हमारे पास पेल्विक गर्डल होती है। फिर हमारी ये लिम्ब बोन्स है, फोर लिम्ब, हाइंड लिम्स, किसी भी तरह की कोई बोन इनके पास नहीं थी। पर्टिकुलरली मैं यहाँ ये मेंशन करना चाहूँगा कि जो प्रोटोकोर्डेटा के मेंबर्स हैं, जैसा कि हम यहाँ बता रहे हैं इनको, they are the first chordates, इनमें ये कोई बोन कार्टिलेज नहीं थी। तो आई शुड राइट हियर, एक पॉइंट लिखना चाहूँगा मैं कि इनके पास cranium and vertebral column absent हुआ करता था, वर्टिब्रल कॉलम एब्सेंट। समझ में आई ये बात आपको प्रोटोकोर्डेटा की? मतलब कोई भी स्केलेटल एलिमेंट नहीं है, no skeletal element except notochord. हाँ बिल्कुल, इनके पास नोटोकॉर्ड जरूर प्रेजेंट रहेगी, नोटोकॉर्ड तो होनी ही होनी है। क्यों होनी है नोटोकॉर्ड प्रेजेंट? क्योंकि because it belongs to member phylum Chordata, notochord होगी बेटा, लेकिन इनके पास क्रेनियम या वर्टिब्रल कॉलम नहीं होगा, ठीक है बेटा, प्रोटोकॉर्डेटा में। दूसरा ग्रुप जो है हमारे पास you Chordata. ऑफ कोर्स इस you Chordata में अगर हम बात करेंगे ट्रू कॉर्डेट से, तो स्केलेटल एलिमेंट जो हैं उनकी शुरुआत हमारी you Chordata से हो जाएगी। आज हम इनके बारे में एक एक करके पूरा डिस्कस करेंगे, है ना बेटा। तो सबसे पहले मैं आपको एक बार प्रोटोकॉर्डेटा ही पढ़ा देता हूँ, उसके बाद हम जाएंगे you Chordata के बाद। क्लियर बेटा? तो let's begin with the Protochordata. और ये जो हमारे पास फाइलम कॉर्डेटा जो है बेटा, इसमें अगर हम बात करते हैं तो हमारे पास दो ग्रुप्स हैं, प्रोटोकॉर्डेटा और you Chordata. और ये जो हमारे पास पहला ग्रुप है प्रोटोकॉर्डेटा, इसको हमने एक और नाम से जाना है, that is ए क्रेनिएटा, जो मैंने यहाँ लिखा नहीं है, तो पहले मैं उसका नाम बता देता हूँ आपको। देयर इज अनदर नेम, ये हटा देता हूँ मैं नोटोकॉर्ड, ये अंडरस्टूड है कि नोटोकॉर्ड तो इनके पास होगी। इसका एक नाम और है ए क्रेनिएटा। ए क्रेनिएटा ऐसा नाम क्यों दिया? ए मतलब एब्सेंट, क्रेनिएटा मतलब क्रेनियम। तो भाई मैंने यहाँ लिख लिया है ना कि they do not have cranium and vertebral column. न तो क्रेनियम होगा ब्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए, न वर्टिब्रल कॉलम होगा स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट करने के लिए। अब जब इनके पास ये क्रेनियम ही नहीं है, ये वर्टिब्रल कॉलम ही नहीं है, तो बाकी के बोन्स होने का कोई क्वेश्चन नहीं उठता है। तो हमने नाम दिया है प्रोटोकॉर्डेटा या दूसरा नाम दिया है ए क्रेनिएटा। बच्चों इसमें हमारे पास ध्यान से सुनना तीन सब फाइलम है। We have three sub phyla. Okay, अब कौन कौन से तीन सब फाइलम है? पहले कौन सा पढ़ाने जा रहा हूँ? पहले मैं आपको प्रोटोकॉर्डेटा या ए क्रेनिएटा पढ़ाने जा रहा हूँ। बच्चों इसमें हमारे पास जो तीन सब फाइलम है, पहला है हेमिकोर्डेटा, हेमिकोर्डेटा, दूसरा है यूरोकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा, और तीसरा है सिफेलोकॉर्डेटा। ध्यान से आज आपको ये सारी चीज़ें सीखनी है। हेमिकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा। करेक्ट बेटा। सबसे पहले बात करते हैं हम हेमिकॉर्डेटा की। ये जो वर्ड है हमारे पास हेमी, इस हेमी का मतलब होता है हाफ, हाफ कॉर्डेट। बच्चों हेमिकॉर्डेटा में जो एनिमल आता है, बड़ा ही फेमस एनिमल है एक, उसका नाम है बैलेनोग्लोसस। लेट्स सी, हम बैलेनोग्लोसस का डायग्राम बना के देखते हैं। ये जो बैलेनोग्लोसस है, ये इसको कॉमनली हम टंग वर्म भी कहते हैं। और बच्चों ये इस तरह का एनिमल दिखाई देता है। सी, बैलेनोग्लोसस बनाने जा रहा हूं मैं, which is the member of Hemichordata. इसमें यहाँ आगे की ओर एक इतना पोर्शन जो ये आपको दिखाई दे रहा है, रेड कलर से मैंने बनाया है। बच्चों इस पोर्शन को हम प्रोबोसिस कहते हैं। उसके बाद इनके पास एक कॉलर होती है और ये बाद में बाकी का इतना इतना पूरा पोर्शन जो है बचा हुआ वो बेटा इनकी ट्रंक होती है। So the body is divided into three parts, proboscis, collar and trunk. Correct बेटा। Somewhere here they have their mouth. तो इस जगह पर आप इनका माउथ बना सकते हो। ये देखिए मैं यहाँ पर इनका माउथ बनाने की कोशिश करता हूँ, तो यू जस्ट सी कि यहाँ इनका इस तरह से माउथ होता है। They have their mouth somewhere here. तो आप देखिए ये इनका माउथ हो गया है ना, और इस जगह पर पीछे की ओर यहाँ पर इनकी एनस होती है बेटा। So they have their anus. बच्चों अभी भी, अ, साइज़ छोटी लग रही है क्या, फॉन्ट साइज़ है ना, अदरवाइज हम इस पूरे एक पेज पर तीन तीन कैसे बनाएंगे बेटा, I understand है ना। हम्म, चलो फिर भी और कोशिश करता हूँ मैं। सो लेट्स सी, फिर से रिपीट करते हैं। हमारे पास एनिमल है हेमिकॉर्डेटा में, बैलेनोग्लोसस इसका नाम है। नाम मुझे लिख लेना चाहिए, तो नीचे की ओर मैं इसका यहाँ पर ये बेटा नाम भी लिख के बता देता हूँ आपको। The animal name is Balanoglossus, जो इसका फेमस एनिमल है, है ना। अब ध्यान से सुनना, ये इनका जो माउथ है यहाँ से, अच्छा एक देखो आप इसमें टेल नहीं है क्योंकि ये यहाँ पर इनकी एनस है और एनस के पीछे कुछ भी नहीं है, मतलब इनके पास टेल नहीं है बेटा, है ना। इंटरेस्टिंग, एक जो फोर्थ नंबर का कोडेड कैरेक्टर होना चाहिए था वो नहीं है। चलिए आगे ध्यान से सुनो, ये यहाँ पर इनकी इस तरह से यहाँ मैं इनकी एलिमेंट्री कैनाल बना रहा हूँ, एंड यू जस्ट सी कि ये जो इनकी एलिमेंट्री कैनाल है और ये यहाँ पर इनके पास फेरिंग्स भी है। कैन यू सी, यहाँ पर मैं ये अंदर ही अंदर इनकी माउथ बना दिया है, तो फिर मैं ये इनकी फेरिंग्स भी बना दिया है। यहाँ फेरिंग्स में इनके पास इस तरह से फेरिंजल गिल स्लिट्स है, वेरी गुड, मतलब इनके पास गिल्स प्रेजेंट है, गिल स्लिट्स प्रेजेंट है।
है ना। तो, uh, let me write it here कि यहाँ पर मैं ये इनकी गिल स्लिट्स बना देता हूँ। एक कॉर्डेट कैरेक्टर आपने देख लिया कि that they have gill slit. अच्छा, अब आगे एक और पॉइंट ध्यान से सुनना। इनके पास क्या हुआ, बड़ा मज़ेदार एनिमल है ये। इनमें क्या है, ये इनकी जो एलिमेंट्री कैनाल है इस जगह से एक रोड लाइक स्ट्रक्चर होती है, ये इस तरह से ये आगे की ओर बढ़ी रहती है। इसे कैन यू सी, यहाँ बनाई है मैंने, देखो ये यहाँ पे बना रहा हूँ एक, तो ये एक मैंने इस तरह का कोई स्ट्रक्चर बनाया है। Can you see that structure? बच्चों हुआ क्या था, ध्यान से सुनना आप। इनिशियली अर्ली जो हमारे साइंटिस्ट थे उन्होंने जब बैलेनोग्लॉसस की स्टडी करी, ड्यूटेरोस्टोमिया में आता है, एंटीरोसिलोम होती है, इकाइनोडर्मेटा सब ऊपर थे ये, तो उन्होंने सोचा कि हेमिकोर्डेटा के ये जो मेंबर्स हैं ये सारे कॉर्डेट्स में आते हैं। अब कॉर्डेट्स में आने के लिए आपको तीन चीज़ें चाहिए, नोटोकॉर्ड चाहिए, फेरिंजियल गिल स्लिट से चाहिए और डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड चाहिए। उन्होंने देखा कि इनके पास तो गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं, और जब उन्होंने इस एनिमल को डिसेक्ट किया है ना और उसकी स्टडी की, तो उन्हें ये एक रोड लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दिया। बच्चों उनको लगा कि ये जो रोड लाइक स्ट्रक्चर है ये उसकी नोटोकॉर्ड है, और यहीं उनसे एक बड़ी मिस्टेक हो गई। उन्होंने इसको नोटोकॉर्ड समझ लिया। हाँ, इनके पास नर्वस सिस्टम तो नहीं था, डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड तो नहीं थी इनके पास, तो रादर एक नर्व रिंग होती इनवर्टिब्रेट्स में, नॉन कॉर्डेट में जैसी, अ, नर्व रिंग होती है उस तरह की नर्व रिंग थी, है ना। डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड नहीं थी, पर फिर भी उन्होंने सोचा कि चलो इनके पास नोटोकॉर्ड है, फेरिंजियल गिल स्लिट्स हैं, ड्यूटेरोस्टोमिया में आते हैं, एंटीरोसिलोम है, चलो कोई बात नहीं, टेल नहीं है, आधे कॉर्डेट कैरेक्टर हैं, आधे कॉर्डेट कैरेक्टर नहीं है, चलेगा। लेट्स डू वन थिंग कि इस एनिमल को, हेमी, अ, कॉर्डेटा को, बेलेनोग्लोसस को, let's include it into Chordata. कर दिया उन्होंने कॉर्डेटा में इंक्लूड। अब उनकी मिस्टेक बाद में जाके पकड़ में आई, जब हमारे पास advance technology, advance microscope develop हो गए, फिर हमें एक दिन पता चला कि ये जो हमें नोटोकॉर्ड समझ रहे हैं हम इतने सालों से, वो एक्चुअली नोटोकॉर्ड नहीं है। और बाद में पता चला कि ये तो भाई एलिमेंट्री कैनाल का पार्ट है, और तब जाके इसको नाम दिया गया बक्कल डाइवर्टिकुलम। इसको नाम दिया गया बक्कल डाइवर्टिकुलम। ये आई बात समझ में आप लोगों को, बक्कल डाइवर्टिकुलम। इसको स्टोमोकॉर्ड भी नाम दिया गया। It is also known as stomochord and it is actually not a true notochord. ये तो एलिमेंट्री कैनाल का पार्ट है भाई। अब बड़ी मिस्टेक हो गई कि यार ये तो नोटोकॉर्ड ही नहीं है, नर्व कॉर्ड ही नहीं है, टेल भी नहीं है, सिर्फ एक चीज़ प्रेजेंट है। एंड व्हाट इज दैट कि भाई इनमें सिर्फ फेरिंजियल गिल स्लिट्स है। So let's do one thing, हम इस हेमिकोर्डेटा को कोर्डेटा से बाहर निकाल देते हैं because it is showing only one chordate character. भाई हमारे पास तीन कोर्डेट कैरेक्टर हैं, तीन में से अगर ये दो भी शो करता ना तो हम इसको कोर्डेटा में इंक्लूड कर देते। बट now A days, today, आज की तारीख में अगर हम बात करते हैं तो हम हेमिकोर्डेटा को कोर्डेटा में अब इंक्लूड नहीं करते। मीन्स ये मैंने यहाँ गलत पढ़ा दिया आपको। मैंने ये जो कोर्डेटा आपको पढ़ाया और ये बताया कि कोर्डेटा में दो ग्रुप है, प्रोटोकोर्डेटा और you Chordata, और इस प्रोटोकोर्डेटा में मैंने यहाँ तीन सब फाइलम बनाए हैं, Hemichordata, Urochordata and Cephalochordata. But let me write one thing, यहाँ से अब हम एक लाइन खींच देते हैं, ये लीजिए। एंड, uh, आज के बाद या अब करें क्या हम इसको, इसको यहाँ से निकालना पड़ा कोर्डेटा से, हेमिकोर्डेटा को, तो निकाल के कहाँ रखें, इसके ठीक नीचे तो इकाइनोडर्मेटा आते हैं, तो क्या हम इसको इकाइनोडर्मेटा में इंक्लूड कर सकते हैं? नहीं, उनमें तो स्टार फिशेज, रेडियल सिमेट्री वाले अलग ही तरह के एनिमल्स हैं। तो then let's do one thing, Echinodermata से ऊपर, कोर्डेटा से नीचे, मतलब कोर्डेटा और इकाइनोडर्मेटा के बीच में हम एक नया फाइलम ही बना देते हैं और उस नए फाइलम को हमने नाम रख दिया हेमिकोर्डेटा। मीन्स टुडे, आज की तारीख में अगर हम बात करें तो Hemichordata is not a sub phylum under Chordata. Hemichordata is a separate phylum under non Chordata. हमने इनको कोर्डेटा से बाहर निकाल दिया, नॉन कोर्डेटा में डाल दिया। तो याद रखें, अब ये यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, नंबर वन यहाँ लिखूंगा, नंबर टू यहाँ लिखूंगा, और इस तरह से हमारे पास प्रोटोकोर्डेटा में दो ही सब फाइलम है, एक यूरोकोर्डेटा है और एक सिफेलोकोर्डेटा है, और Hemichordata has been placed, uh, as a separate phylum, uh, out of the chordates, non Chordata के साथ में इकाइनोडर्मेटा से ऊपर आ जाएगा और कोर्डेटा से तो वो नीचे रहेगा। समझ में आ गई बात बच्चों आप लोगों को? तो <clears throat> let me write that point here, it is a separate phylum now, it is a separate phylum now. समझ गए? वेरी गुड बच्चों। चलिए अब क्या, ये मैंने आपको पढ़ा दिया, आपने सीख लिया, समझ लिया। हेमिकोर्डेटा में कौन सा कोर्डेट कैरेक्टरिस्टिक्स प्रेजेंट है? एक ही कोर्डेट कैरेक्टर प्रेजेंट है और वो कौन सा है? Gill slits. न तो इनके पास नोटोकॉर्ड होती है बेटा, न इनके पास डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड होती है, है ना। और पोस्ट एनल टेल तो इनमें है ही नहीं, तो एनस ही यहाँ पर। तो ये एनिमल कुछ एक कोर्डेट कैरेक्टरिस्टिक्स को शो करता है, एक कोर्डेट कैरेक्टर शो करता है। Now we have removed it from the Chordata and we have created a separate phylum and named as Hemichordata. एक तरह से इसका प्रमोशन हो गया, पहले हेमी, <laughs> एक तरह से डिमोशन हुआ है, कोर्डेटा से बाहर निकाला है, पर दूसरी तरफ प्रमोशन हुआ है डेजिग्नेशन, कि भाई पहले आप इसको सब फाइलम कंसीडर कर रहे थे, अब आप इसको एज ए फाइलम कंसीडर कर रहे हो।
हाँ, दिव्यांशु ने बोला है कि human also not have all character of Chordata, why they remain in this phylum. मैंने कहा ह्यूमन में कौन सा कॉर्डेट कैरेक्टर नहीं है? हमारे पास एम्ब्रियोनिक स्टेज में नोटोकॉर्ड आती है, हमारे पास एम्ब्रियोनिक स्टेज में फेरिंजियल गिल स्लिट्स आती है, और हमारे पास डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड है। सी, जो तीन कॉर्डेट कैरेक्टर मैंने बताया वो through out the life present हो जरूरी नहीं है बेटा, वो आपकी लाइफ में कभी न कभी एक बार डेवलपमेंटल स्टेज में प्रेजेंट होने चाहिए, है ना। क्लियर, फाइन, वेरी गुड, शाबाश। So let's do one thing, ये जो हमारा पार्ट है इसको आप डायग्राम बना लेना बेटा, ये बेलेनोग्लोसस का, नहीं तो हेमिकोर्डेटा को हम थोड़ा सा और डिस्कस करने वाले हैं बाद में जाके। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ, ओके, और ताकि हमारे पास थोड़ा सा स्पेस क्रिएट हो जाए। And now we are going to talk about, ये चलो इसको तो इधर रख देते हैं हम, है ना। And let's talk about Urochordata. अब देखो ध्यान से समझना है और सीखना है। ये जो वर्ड है हमारे पास यूरो, यूरो का मतलब होता है टेल, और कॉर्डेटा का मतलब कॉर्डेटा आप समझते ही हो। इसका जो फेमस एनिमल है उस फेमस एनिमल का नाम है हर्डमानिया, या इसमें एक और एनिमल आता है एसिडिया, कोई सा भी ले लो आप। चलिए इनको देखते हैं। अगर आप किसी हर्डमानिया और एसिडिया को देखते हो तो आपको पता चल, उसके लार्वा की बात करते हैं। सबसे पहले मैं उनका लार्वा आपको सिखाता हूँ कि उनका लार्वा कैसा दिखाई देता है। बच्चों उनका जो लार्वा होता है वो इस तरह से टेडपोल लार्वा होता है और इस तरह से उसका स्ट्रक्चर होता है। करेक्ट, फाइन, समझ में आ रही है बात अब। So this kind of structure they have. ये देखिए, नहीं ये पीछे से बंद करेंगे हम इसको, ओके। और हम टेडपोल लार्वा बनाने जा रहा हूँ मैं यूरोकॉर्डेटा का। यहाँ से यहाँ पे इनका माउथ होता है और ये इनकी फेरिंग्स होती है बेटा, और यहाँ पे आके इनकी ये एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट हो जाती है। तो वेरी इंटरेस्टिंग, यहीं आके एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट भी हो गई है बेटा, है ना, फाइन। तो ये माउथ हो गया और ये एनस हो गया। लेट मी लेबल इट। यहाँ पर ये इनका माउथ है बेटा और यहाँ पर इनकी ये एनस है। अगर आप इनके लार्वा को ध्यान से देखो तो लार्वा पानी में रहता है और ये जो लार्वा है पानी में तो खैर सारे प्रोटोकॉर्डेटा रहते हैं, सब के सब मराइन है। हेमिकॉर्डेटा मराइन है, यूरोकॉर्डेटा मराइन है और सिफेलोकॉर्डेटा के जितने भी मेंबर्स हैं वो भी सारे मराइन है बेटा। In starting Hemichordata is principal but now it is director. हाँ, ऐसा बोल सकते हो कि पहले प्रिंसिपल था, प्रमोशन हो गया ना, पहले सब फाइलम था, अब आपने इसको एज ए सेपरेट फाइलम बना दिया। चलो छोड़ो, यूरोकॉर्डेटा की बात करते हैं। तो आपने क्या देखा कि इनके पास ये एक इस तरह से बेटा आ, इनके पास एलिमेंट्री कैनाल है और इनके पास ये देखिए एक आगे हेड वाला रीजन है और ये इनकी यहाँ पर पीछे की ओर एक टेल भी है। वेल, इनके पास, इनके नर्वस सिस्टम की बात करें हम तो they have dorsal tubular nerve cord. ये देखो यहाँ पर इनकी, यहाँ से मैं बना, इनकी नर्व कॉर्ड थोड़ी पीछे की ओर होती है, डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड ये रही इनकी, ये, ये यहाँ पर इनकी नर्व कॉर्ड है, डोर्सल साइड में है, ट्यूबुलर है, होलो है, नो प्रॉब्लम। नो बेटा, it is not heart, Hartmannia नहीं है, इट्स हर्डमानिया। हम्म, और बिल्कुल अगर आप ध्यान दो तो इनके पास ये यहाँ पर टेल भी प्रेजेंट है, पोस्ट एनल टेल, क्योंकि एनस यहाँ पर है और टेल ये रही है हमारे पास, तो पोस्ट एनल टेल प्रेजेंट है। डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड भी प्रेजेंट है और इनके पास एक नोटोकॉर्ड भी होती है, वेल डेवलप्ड नोटोकॉर्ड भी होती है। तो नोटोकॉर्ड को मैं ब्लू कलर से बना रहा हूँ। कैन यू सी यहाँ पर इस जगह पर ये टेल वाले रीजन में ही इनकी, अ, नोटोकॉर्ड भी होती है। So they have their notochord here. बताओ <clears throat> इसमें चारों कॉर्डेट कैरेक्टरिस्टिक्स प्रेजेंट है? हाँ सर सभी हैं। कि सर इसमें नोटोकॉर्ड भी है, इसमें डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड भी है, फेरिंजियल गिल स्लिट्स भी है और एनस के पीछे की ओर एक टेल भी है। <clears throat> अब सुनिए आप, इस, इसका नाम कौन सा, इसका टेडपोल लार्वा नाम है बेटा। The name of the larva is tadpole larva. चलो एक क्वेश्चन आया है, फ्रॉग के लार्वा का नाम भी तो टेडपोल होता है। हाँ बिल्कुल कीर्ति, वेरी गुड। फ्रॉग यानी एम्फीबियंस के जो लार्वा होते हैं उनमें से भी कई सारे लार्वा के नाम टेडपोल होते हैं, तो इट इज़ पॉसिबल नाम दूसरे फाइलम के लार्वा का नाम सेम हो सकता है। हाँ बिल्कुल हो सकता है बेटा। तो ये टेडपोल लार्वा है हमारा। एम्फीबिया में फ्रॉग के लार्वा का नाम भी टेडपोल है, नो प्रॉब्लम, चलता है उससे। अब आप देखो बच्चों, ये इसका लार्वा है, टेडपोल लार्वा। किसका लार्वा है ये? हर्डमानिया का लार्वा है, एसिडिया का लार्वा, सबके लार्वा ऐसे ही दिखते हैं। लार्वा बेटा फ्री स्विमिंग होते हैं, आराम से पानी में तैरते हैं। इनके पास पानी में तैरने के लिए ये एक पीछे से टेल भी होती है, इसकी हेल्प से ये स्विमिंग भी कर लेते हैं, है ना। चलिए अब क्या होता है बेटा इन एनिमल्स में, ध्यान से सुनना आप। इनको यूरोकॉर्डेटा नाम क्यों दिया? यूरोकॉर्डेटा नाम क्यों दिया? क्योंकि इनकी नोटोकॉर्ड इनकी टेल रीजन में है। नोटो यूरोकॉर्डेटा, यूरो मतलब टेल, कॉर्डेटा नोटोकॉर्ड इनके टेल रीजन में, and that is why this name is given Urochordata. अब होता क्या है ये ध्यान से सुनना। लार्वा जो होता है वो बेटा फ्री, अ, फ्री स्विमिंग होता है, पानी में आराम से फ्री स्विमिंग करेगा वो। लेकिन जब ये लार्वा एडल्ट में कन्वर्ट होता है, when the larva is converted into adult, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? उस प्रोसेस को मेटामॉर्फोसिस कहते हैं।
We call that process as meta. कभी भी, कभी भी लार्वा एडल्ट में कन्वर्ट होता है तो हमारे पास एक सिंपल वर्ड है बेटा, मेटामॉर्फोसिस। आपको पता होना चाहिए what is metamorphosis. The process of conversion of larva into adult is called metamorphosis. अब देखो बेटा क्या हो रहा है यहाँ पर कि जब मेटामॉर्फोसिस होता है, इनके एडल्ट जो होते हैं वो, वो सेडेंटरी होते हैं, सैंड में पड़े रहते हैं, है ना, they remain in the sand. और एडल्ट का अगर मैं स्ट्रक्चर बनाऊं तो वो इस तरह का दिखाई देता है, ऐसे अजीब से इनके एडल्ट्स होते हैं। और half of the body remain buried in the sand. ये इतना इतना पोर्शन इनकी बॉडी का जो होता है वो सैंड के अंदर रहता है। What sand? Sand in the sea. रहेंगे तो पानी में, पर समुद्र में, ओशियन में भी नीचे सैंड तो होती है ना, उस सैंड में इनका most of the part of the body remain buried, उसके अंदर ये दबे रहते हैं, फ्री स्विमिंग नहीं होते। एडल्ट, ये हमारा एडल्ट एनिमल है, ये हमारा एडल्ट एनिमल है जो बरीड रहेगा। अब इसके टेल का है, इसका स्ट्रक्चर देखो आप, अगर आप इसके स्ट्रक्चर को देखोगे तो आपको पता चलेगा कि it has got a unique structure, अलग ही तरह का स्ट्रक्चर है। ये यहाँ पर इसकी फेरिंग्स, फेरिंजियल गिल स्लिट्स वगैरह हो जाएगी। बॉडी के ऊपर एक कवरिंग आ जाती है, उस कवरिंग को ट्यूनिक कहते हैं। मैं आगे पढ़ाऊंगा वापस आपको। इधर से ये पानी को अंदर लेते हैं, इधर से ये पानी को बाहर निकाल लेते हैं, और पानी के साथ जो फूड आएगा उसको खा लेंगे, रेस्पिरेशन कर लेंगे। उनके पास, इनके पास गिल है। Tail is lost during metamorphosis. Let me write it, tail is lost. अब you know metamorphosis में जब टेल चली जाएगी तो आप समझ लीजिए कि इतना इतना पोर्शन चला गया। इस डायग्राम में अगर हम देखें तो इतना पार्ट चला गया, नोटोकॉर्ड पूरी चली जाती बेटा। मैं यहाँ पर एक लाइन बना रहा हूँ इस तरह से, ये देखिए मैंने एक लाइन बनाई, नोटोकॉर्ड कंप्लीटली, अ, लॉस हो जाएगी और नर्व कॉर्ड का भी एक थोड़ा सा पोर्शन बचा रहेगा बस, न्यूरल गैंग्लिया कहेंगे हम इसको, we call it as neural ganglia. तो क्या हुआ एडल्ट में? एडल्ट एनिमल के पास नोटोकॉर्ड नहीं है, डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड नहीं है, उसकी जगह एक छोटा सा स्ट्रक्चर बचा रह गया। Why video is paused? I don't think video is paused. Video चल रहा है बच्चों, जरा चेक करके बताओ वीडियो पॉज हुआ है या वीडियो चल रहा है, जल्दी से बताओ, मेरी तरफ से चल रहा है। तो <clears throat> so what I am telling you, what I am telling you, tail is lost, और नीचे एक पॉइंट ऐड करेंगे that along with the tail, along with the tail notochord and most of the part, most of the part of nerve cord is also lost. Nerve cord is also lost. Metamorphosis के साथ साथ ऐसा होता है। समझ में आया? सो अलोंग विद टेल गई, टेल के साथ नोटोकॉर्ड गई, नोटोकॉर्ड के साथ साथ नर्व कॉर्ड का मोस्ट ऑफ द पार्ट भी चला गया। हमारे पास सिर्फ थोड़ा सा ये इतना सा एक न्यूरल, अ, गैंग्लिया बचता है, है ना। यहाँ एक नाम दे देता हूँ मैं इसको, न्यूरल गैंग्लिया बच जाता है। अगर आपको मैं एडल्ट, अ, यूरोकॉर्डेट ला के हाथ में दे दूँ, लो बेटा ये हर्डमानिया, और मुझे बताओ कि ये कॉर्डेटा में आएगा कि नॉन कॉर्डेटा में आएगा, you know आप क्या बोलोगे, सर ये नॉन कॉर्डेटा में आएगा, क्योंकि आप उसको डिसेक्ट ओपन करके देखोगे आपको उसमें नोटोकॉर्ड नहीं दिखेगी, आपको उसमें डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड नहीं दिखेगी, आपको तो उसमें सिर्फ फेरिंजियल गिल स्लिट्स दिखेंगे। आप बोलोगे सर ये एनिमल कॉर्डेटा में रखने लायक नहीं है, it is not showing the three fundamental chordate character. But हम हमेशा एक बात करते हैं कि नोटोकॉर्ड होनी चाहिए लाइफ में एक न एक बार। तो भाई इनके लार्वा में नोटोकॉर्ड होती है ना, इनके पास, अ, डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड भी होती है और इनके पास फेरिंजियल गिल स्लिट्स भी होते हैं। एडल्ट में नहीं है तो क्या है, लार्वा में तो होती है। So we can not remove it from chordates and that is why हमारे कॉर्डेटा की शुरुआत जो होती है, phylum Chordata begins with the Urochordata. पहला कम, पहला जो कॉर्डेट एनिमल है हमारे पास वो यूरोकॉर्डेटा, हर्डमानिया के जो मैम, हर्डमानिया हो गया, एसिडिया हो गया, ये सारे बेटा हमारे पास। Why are you calling them Urochordata? Because they show their chordate character in their tail region, है ना। ओके, अच्छा एक बात बताऊँ आपको, जब कभी, आ, आपने मेटामॉर्फोसिस देखा होगा एनिमल्स में, आ, जब एनिमल्स में मेटामॉर्फोसिस होता है तो लार्वा जो होता है कॉम्प्लेक्स एडल्ट में कन्वर्ट होता है। यहाँ क्या उल्टा हो रहा है, यहाँ हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स लार्वा है जो सिंपल एडल्ट में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब larva like looking like a chordate और adult looking like a non chordate. तो that kind of metamorphosis is known as retrogressive metamorphosis. Let me write that term. इस तरह के मेटामॉर्फोसिस को हम रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। आया समझ में आया आप लोगों को बेटा? एक मैंने आपको रिट्रोग्रेसिव इवोल्यूशन एक्सप्लेन किया था and that was shown by echinoderms. Echinoderms जो होते हैं वो रिट्रोग्रेसिव इवोल्यूशन शो करते हैं। यहाँ ये retrogressive metamorphosis, it's not a progressive metamorphosis, it's retrogressive metamorphosis. Okay, add <laughs> नहीं बेटा काव्या, हम ऐसे, अ, काव्या ने बोला है कि क्या हम एडल्ट को हेमिकॉर्डेटा में ले जा सकते हैं? ऐसा थोड़ी कर सकते हैं, एक स्पीशीज़ के लार्वा को एक फाइलम में रखोगे और उसके एडल्ट को दूसरे फाइलम में रखोगे, ऐसा नहीं होता है। सो, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस कहाँ कौन शो करता है, तो आप बताएँगे यूरोकॉर्डेटा में ऐसा होता है। ठीक है बच्चा, बच्चों चलिए अब आते हैं हम हमारे पास तीसरा तीसरा सब फाइलम, तीसरा नहीं दूसरा सब phylum Cephalochordata. Very well, Cephalochordata में हमारे साथ कोई दिक्कत नहीं है बेटा। सिफेलोकॉर्डेटा का जो फेमस एग्जाम्पल है वो है, थोड़ा सा मुझे स्पेस क्रिएट करना है तो मैं ये जितना अभी पढ़ाया है उसको थोड़ा सा मूव कर रहा हूँ, दो मिनट आप मेरे साथ रहें। इसको थोड़ा सा हम मूव कर देते हैं, यूरोकॉर्डेटा को थोड़ा इधर खिसका देते हैं, ठीक है बेटा। तो हमारे पास अब जगह हो गई। और <clears throat> let's talk about the cephalochordates. Cephalochordata में जो मेंबर्स आते हैं, ये नोटोकॉर्ड का लेबलिंग भी मैं चेंज कर रहा हूँ थोड़ा सा, आप लोग नर्व कॉर्ड और नोटोकॉर्ड को थोड़ा सा इधर कर देता हूँ मैं, है ना बेटा। तो यहाँ लिख देता हूँ मैं इनकी नर्व कॉर्ड और यहाँ लिख देता हूँ मैं इसकी नोटोकॉर्ड। तो अब हमारे पास थोड़ा सा स्पेस हो गया है सिफेलोकॉर्डेटा का डायग्राम बनाने के लिए। बेटा सिफेलोकॉर्डेटा में जो एनिमल आते हैं वो हमारे है एम्फियोक्सस, एक बड़ा ही फेमस इसका जो एग्जाम्पल है वो है एम्फियोक्सस। कैसा दिखता है? तो बच्चों ऐसा दिखता है, ये देखो, इसमें यहाँ माउथ होगा और यहाँ पर इसके पास, आ, यहाँ से इसकी एलिमेंट्री कैनाल चलेगी, ये इसकी फेरिंग्स होगी, यहाँ इसकी एनस हो जाएगी और एनस के पीछे इसमें ये इस तरह की एक टेल भी हो जाएगी। तो वेरी वेल, बहुत अच्छा एनिमल है। यहाँ माउथ हो जाएगा, यहाँ एनस हो जाएगी और उसके बाद इसके पास टेल भी हो जाएगी। किसी तरह के कोई ग्लीचेज नहीं आएंगे, कंप्लीट कॉर्डेट है। लार्वा में भी, लार्वल स्टेज में भी कॉर्डेट कैरेक्टर होंगे, एडल्ट स्टेज में भी कॉर्डेट कैरेक्टर होंगे। इसमें यहाँ पर कई सारे हम क्या बना सकते हैं, इस तरह के फेरिंजियल गिल स्लिट्स बना सकते हैं बेटा। और इस एनिमल में थोड़ा सा जूम करके बनाए तो इसके पास ये डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड हो जाएगी। तो let me draw their nerve cord, okay. तो ये इनके पास नर्व कॉर्ड हो गई, dorsal tubular nerve cord, correct. और इसके ठीक नीचे की ओर इनके पास ब्लैक कलर से बना देता हूँ मैं, ये इनकी नोटोकॉर्ड भी बना रहा हूँ। हेड से लेकर पीछे टेल तक एक्सटेंडेड नोटोकॉर्ड है, हेड से लेके पीछे एक्सटेंडेड ये इनकी नोटोकॉर्ड भी होती है इनके पास। समझ गए आप, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर, कंप्लीट कॉर्डेट है ये। हाँ बेटा ये भी मराइन होते हैं, जायद ने पूछा है कि ये, ये भी मराइन होते हैं क्या? हाँ बिल्कुल मराइन होते हैं। तो इसलिए क्या है कि यूरोकॉर्डेटा में तो एक ग्लिच है हमारे पास, एक टेक्निकल प्रॉब्लम है कि लार्वा कॉर्डेट जैसा होता है, एडल्ट नहीं होता है। कभी कोई आपसे पूछे ना which is the first complete chordate, तो फर्स्ट कंप्लीट कॉर्डेट आपका सिफिलोकॉर्डेटा के मेंबर्स होंगे, एम्फियोक्सस। एम्फियोक्सस का एक नाम और है, इसे हम ब्रेंकियोस्टोमा भी कहते हैं।
एम्फियोक्सस का ही दूसरा नाम है ब्रेंकियोस्टोमा। ये हमारा फर्स्ट कंप्लीट कॉर्डेट है। पता है इसको हम टिपिकल कॉर्डेट भी कहते हैं कि इसके पास टिपिकल कॉर्डेटा में जो कैरेक्टर होने चाहिए वो सारे प्रेजेंट हैं। So we also call it as a typical Chordata. Sir, इस number of pharyngeal gill slits are particular of various from organism to organism. हाँ बेटा, हर ऑर्गेनिज्म में गिल स्लिट्स के नंबर फिक्स होंगे, तो मैं आपको लर्न करूँगा। ओके, मोहम्मद ने बोला है कि नोटोकॉर्ड में और नर्व कॉर्ड, कॉर्ड और कॉर्ड में फ़र्क है बेटा। ये कॉर्ड जो होती है nerve cord, it's like a thread, और ये जो कॉर्ड है ये इट्स लाइक ए रॉड, इसलिए दोनों की स्पेलिंग में डिफरेंस आएगा। आपने देख लिया, पढ़ लिया, समझ लिया। मैं अभी आपको सिर्फ इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ। हेमिकॉर्डेटा में पढ़ाऊँगा आपको, फिर यूरोकॉर्डेटा भी अलग से पढ़ेंगे, सिफेलोकॉर्डेटा भी कल हमारी जो क्लास होगी उसमें डिस्कस करेंगे। आज मैंने अभी तक आपको ये पहला ग्रुप पढ़ाया। What is the first group? जो फर्स्ट ग्रुप है हमारे पास वो फर्स्ट ग्रुप है प्रोटोकॉर्डेटा, और प्रोटोकॉर्डेटा का एक नाम और है बेटा, ए क्रेनिएटा। पहला group complete, let's come to the second group. Second group का नाम है you Chordata. और लेट मी टेल यू बच्चों, जो ये you Chordata है इस ग्रुप को हम क्रेनिएटा भी कहते हैं। This is also known as Craniata. अब क्योंकि हमारे पास यहाँ जगह नहीं है, यहाँ कोई हमारे पास स्पेस नहीं है, हमने इस पूरे स्पेस में प्रोटोकॉर्डेटा को ही पढ़ा दिया है। तो let's go to the next page और हम बात करते हैं हमारे पास जो दूसरा ग्रुप है। What is that group? Group Urochordata. और you Chordata को एक और नाम से जानते हैं हम, इसे बेटा हम क्रेनिएटा भी कहते हैं। So why are we calling it Craniata? Yash ने पूछा है कि ये जो डायग्राम मैंने बनाया है, ये जो डायग्राम मैंने बनाया ये बेटा इनके एडल्ट का है। इनके लार्वा में भी सारे कैरेक्टर होते हैं और इनके एडल्ट में भी सारे कैरेक्टर होते हैं, ठीक है, फाइन। हाँ, only one member present in Cephalochordata. Cephalochordata में हाँ हमारे पास एक ही मेन स्पीशीज़ है, इससे, इससे रिलेटेड दूसरी स्पीशीज़ हो सकती है, जीनस हमारे पास एक ही है बेटा। We are coming to the second group, group number two. And what is that group number two? Group number two का नाम है बेटा you Chordata. और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, यू का मतलब होता है ट्रू। अब आपको समझना है यहाँ, ये एनिमल थोड़े बड़े हैं, थोड़े ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हैं, तो इनका ब्रेन भी बड़ा हो गया, इनकी नर्व कॉर्ड भी बड़ी हो गई, और ऐसे में ब्रेन और नर्व कॉर्ड को प्रोटेक्शन की रिक्वायरमेंट थी। अगर आप पिछले डायग्राम पर जाते हो, ये एनिमल जो हमारे पास दिखाई दे रहा है या इवन इसका ये जो लार्वा दिखाई दे रहा है, दे आर स्मॉल क्रीचर्स, सिर्फ बॉडी को सपोर्ट की रिक्वायरमेंट है, तो बॉडी को सपोर्ट नोटोकॉर्ड से मिल जाता है। इनको अपने इस, अ, ब्रेन को प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत नहीं थी, इनको इस स्पाइनल कॉर्ड को भी प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये स्ट्रक्चर्स एज सच इतने ज़्यादा डेवलप्ड नहीं है। बट देन अब हमारे पास कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ेगी, साइज बढ़ेगी, नर्वस सिस्टम ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, ब्रेन का डेवलपमेंट हो जाएगा, ब्रेन के साथ साथ स्पाइनल कॉर्ड, नर्व कॉर्ड भी वेल डेवलप होगी, तो ऐसे में इन दोनों को प्रोटेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी। तो अब जैसे ही आप यूकॉर्डेटा में आओगे तो यूकॉर्डेटा का एक आपका मेन फीचर है, यूकॉर्डेटा और क्रेनिएटा का, that they have cranium and vertebral column present. तो लेट मी एक्सप्लेन यू, पहले मैं आपको ये समझाऊंगा कि ये क्रेनियम और वर्टिब्रल कॉलम कैसा होता है, कहाँ होता है बेटा, ओके, और, अ, नोटोकॉर्ड कहाँ होती है। तो <clears throat> क्योंकि अब ये नया वर्ड आ गया ना आपके पास, वर्टिब्रल कॉलम इससे पहले नहीं था, और कई सारे बच्चों में ये कन्फ्यूजन होता है नोटोकॉर्ड और वर्टिब्रल कॉलम के बीच में। एक डायग्राम बनाएंगे और होगा तो उस डायग्राम को हम वापस हटा भी देंगे। तो लेट्स सी कि हमारे पास ये कोई एक, कोई भी एक यहाँ पर एनिमल बना लेता हूँ मैं, और ये देखिए ये पीछे इसकी टेल बना रहा हूँ मैं, यहाँ माउथ बना ही दिया है, तो माउथ के साथ ये इनकी फेरिंग्स और यहाँ मैं इसकी एनस बना देता हूँ। कैन यू सी? तो इस जगह पर एनस हो गई, there you have mouth and then we have pharyngeal gill slits. Okay बेटा, ये हमने यहाँ पर फेरिंजियल गिल स्लिट्स बना दिए। गिल, आ, आ, फेरिंग्स कैसी होती है बेटा? परफोरेटेड। परफोरेटेड मतलब उसमें छेद होते हैं। ओके, चलिए अब हम इनका बनाते हैं इनकी नर्व कॉर्ड। तो सी ये इनकी आगे वाला हिस्सा ब्रेन हो जाता है, नर्व कॉर्ड का आगे का जो एनलार्ज्ड पार्ट होता है। और लीजिए ये हम बनाते हैं इनकी, यहाँ पर हम इनकी नर्व कॉर्ड बना रहे हैं। So there they have their nerve cord. और इस नर्व कॉर्ड के ठीक नीचे एक हम कलर लेते हैं, ब्लू कलर, और एक सॉलिड रोड लाइक स्ट्रक्चर बनाने जा रहा हूँ मैं। ज़्यादा ही सॉलिड हो गया, थोड़ा सा कम सॉलिड कर देते हैं। ये इनकी नोटोकॉर्ड है।
तो यू मस्ट अंडरस्टैंड <clears throat> कि ये हमारे पास नोटोकॉर्ड कहाँ होती, नर्व कॉर्ड कहाँ होती। अब बेटा ये एक ऐसा एनिमल बनाया है जिसमें सारे कॉर्डेट कैरेक्टर्स प्रेजेंट हैं। अब मैं आपको बना सिखाने जा रहा हूँ, this going to be the brain. आगे की तरफ यहाँ देखिए, ये इनका पूरा ब्रेन हो जाएगा। ब्रेन को थोड़ा सा मैं यहाँ पर कुछ थिकनेस कर देता हूँ, थिकनेस बढ़ा देता हूँ, अदरवाइज ऑल ब्रेन होलो होता है, हमारा सबका ब्रेन होलो है, बड़ी मज़ेदार बात है, लेकिन क्या करें, हे होलो है। अंदर एक लिक्विड भरा हुआ रहता है, उस लिक्विड को हम सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड कहते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड भर दिया है इनमें, और थोड़ा लेबल करते हैं, ये इनकी नर्व कॉर्ड है, there you have their nerve cord. और ये नर्व कॉर्ड का जो आगे वाला पार्ट होता है, जो थोड़ा बड़ा होता है, उसी को हम ब्रेन कहते हैं। Now where is the cranium? बच्चों ये क्रेनियम या तो बोन का बना हुआ हो सकता है या कार्टिलेज का बना हुआ हो सकता है। एंड अब हम एक नया कलर यूज़ करते हुए यहाँ आगे की ओर इनका एक ब्रेन बॉक्स बना रहे हैं। कैन यू सी? देखिए यहाँ पर मैंने इनके ब्रेन को प्रोटेक्शन देने के लिए एक, एक बोन का बना हुआ या कार्टिलेज का बना हुआ ब्रेन बॉक्स बनाया है, और इसी ब्रेन बॉक्स को हम क्रेनियम कहते हैं। समझ में आया? ब्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए बोन और कार्टिलेज का बना हुआ एक बॉक्स बनाया। So that is what cranium. तो ब्रेन को तो आपने प्रोटेक्ट कर लिया, अब पीछे ये जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड है इसको कैसे प्रोटेक्ट करोगे? तो बच्चों इसको प्रोटेक्ट करने के लिए बोन्स की बनी हुई छोटी-छोटी रिंग्स हैं। किसकी बनी हुई? अगेन बोन्स की बनी हुई छोटी-छोटी रिंग्स हैं। तो वो मैं छोटी-छोटी रिंग्स अब बनाने जा रहा हूँ। देखो क्रेनियम के बाद में नाउ यू सी, ये देखिए अगर आप ध्यान से देखते हैं तो ये मैं छोटी-छोटी यहाँ रिंग्स बना रहा हूँ। कैन यू सी? देखिए इस तरह से मैं यहाँ पर ये रिंग लाइक स्ट्रक्चर्स बना रहा हूँ, उसको कहते हैं हम वर्टिब्रल कॉलम। तो ये देखिए आपका वर्टिब्रल कॉलम आ गया। And where is your nerve cord? So the nerve cord is present inside those bony rings, है ना। ये इस तरह से हमारा अब ये क्या बन गया, वर्टिब्रल कॉलम बन गया। क्लियर हुआ, समझ में आया आप लोगों को? So now we are having a vertebral column. ये पूरा का पूरा हमारा वर्टिब्रल कॉलम है। और बच्चों में जो कंफ्यूजन होता है वो कंफ्यूजन अब क्लियर हो गया होगा। Vertebral column is a different thing, notochord is a different thing. अब हमारे ये जो यूकोर्डेटा या क्रेनिएटा के मेंबर्स होंगे, जैसे अब इसमें सबसे पहले फिशेज आएगी, एम्फीबिया आएगी, मैं टाइम पे, टाइम टू टाइम बताऊंगा आपको कि किन किन एनिमल्स में वर्टिब्रल कॉलम के साथ साथ नोटोकॉर्ड भी present. We will come to that, that point also. तो बेसिकली एग्जैक्टली क्या होता है बेटा कि ये हमारी इस तरह की बोन्स होती है, छोटी छोटी रिंग्स होती है बोन्स की बनी हुई। ये इस तरह की मैं एक, एक रिंग बना के आपको बताना चाहूँगा कि ये इस तरह की रिंग होती है एक्चुअली, यहाँ अंदर इसमें एक कैविटी हो जाती है, तो इसको हम कहते हैं वर्टिब्रा। सिंगुलर होता है वर्टिब्रा, प्लूरल होता है वर्टिब्रे। तो हमारी ये एक मैंने यहाँ पर आपको वर्टिब्रा बनाई है, इसके सेंटर में ये कैविटी देख सकते हो बच्चों, और इसी कैविटी में हमारी नर्व कॉर्ड और स्पाइनल कॉर्ड प्रेजेंट होगी। आया समझ में? लाइक that. तो ये यहाँ देखेंगे आप, ये यहाँ ध्यान से देखिए, वर्टिब्रल कॉलम के सेंटर में से होकर नर्व कॉर्ड पास होती है। क्लियर? हिम बोल रहा है कि ये कलर विजिबल नहीं है, तो कोई बात नहीं, नहीं विजिबल है, एक आध कलर आगे से नहीं बनाएंगे बेटा, हम ये कलर यूज़ नहीं करेंगे। So notochord with bony protection is vertebral column. गलत हर्षित बेटा, नोटोकॉर्ड अलग है, आप ध्यान से देखो ना आप इस डायग्राम को, थोड़ा जूम करता हूँ मैं आप लोगों के सामने। नोटोकॉर्ड हमारे पास अभी भी अलग पड़ी हुई है, नीचे की ओर है। नोटोकॉर्ड को वर्टिब्रल कॉलम का पार्ट नहीं मानोगे। वर्टिब्रल कॉलम ये है आपका ऊपर की ओर, छोटी छोटी बोन की रिंग्स होती है, और उन छोटी छोटी, ये देखो जैसे मेरा हाथ है तो ये, ये एक वर्टिब्रा है और इस वर्टिब्रा के सेंटर में ये कैविटी है, तो हमारी जो स्पाइनल कॉर्ड होगी, जो नर्व कॉर्ड होगी, वो इसके अंदर रहेगी। तो ये देखो एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया, फिर तीसरा हो जाएगा, and like that. Is it clear? समझ में आया बेटा आप लोगों को क्या हो गया ये? हाँ फाइन, क्लियर हुआ, फाइन, समझ में आया। ब्लू ब्लू का नेम क्या है सर? बेटा ये ब्लू वाली जो रोड लाइक स्ट्रक्चर है ये तो हमारी नोटोकॉर्ड है, पहले से बनी हुई, so that is going to be notochord. मतलब ये जो एनिमल अभी आपके सामने बना रखा है मैंने, इस एनिमल के पास नोटोकॉर्ड भी है और इस एनिमल के पास वर्टिब्रल कॉलम भी है। और ऐसा होता है, अब जो अर्ली फिशेज आएगी हमारी, जैसे शार्क्स वगैरह ये आएगी, उनके पास नोटोकॉर्ड भी होगी, उनके पास नर्व कॉर्ड भी होगी, है ना। क्या है सर, नोटोकॉर्ड नहीं नर्व कॉर्ड लिखना था, मैंने सब सही लिखा है I think. देखिए नर्व कॉर्ड हमारी कहाँ है बेटा? नर्व कॉर्ड तो ये अंदर है, पर्पल कलर की अंदर की ओर नर्व कॉर्ड चल रही है और नर्व कॉर्ड के चारों ओर हमारे पास वर्टिब्रल कॉलम है। तो I hope अभी आपको ये सब अच्छे से समझ में आ गया हो। वेरी गुड, जायद ने बोल दिया है कि उसको बहुत अच्छे से समझ में आ गया। So what I am telling you, early early अब हमारे पास जो ये मेंबर्स होंगे, कौन से, हम क्या पढ़ने जा रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं यूकॉर्डेटा और क्रेनिएटा पढ़ रहे हैं। तो अर्ली जो मेंबर्स होंगे यूकॉर्डेटा और क्रेनिएटा के, उनके पास नोटोकॉर्ड भी होगी और नोटोकॉर्ड के साथ साथ उनके पास क्रेनियम और वर्टिब्रल कॉलम भी होगा। एक क्वेश्चन आया है सर, ह्यूमन में एडल्ट स्टेज में नोटोकॉर्ड एब्सेंट होता है तो वर्टिब्रल कॉलम होलो होता है क्या? बेटा वर्टिब्रल कॉलम तो ये आप है ना, वर्टिब्रल कॉलम को नोटोकॉर्ड के साथ मिक्स क्यों कर रहे हो? आपको देखो ध्यान से, नोटोकॉर्ड यहाँ नीचे है और वर्टिब्रल कॉलम यहाँ ऊपर की ओर है। अगर एडल्ट में से मैं एडल्ट में ये हटा दूंगा, चलो मैं दो मिनट के लिए हटा देता हूँ इसको, कि चलो मैंने ये नोटोकॉर्ड हटा दी, एडल्ट में नोटोकॉर्ड नहीं है, तो क्या वर्टिब्रल कॉलम पे कोई असर पड़ेगा? भाई कोई असर नहीं पड़ेगा, वर्टिब्रल कॉलम तो हमारी ऑलरेडी प्रेजेंट है वहाँ पर।
समझ में आया आपको? चलो वापस ला देता हूँ मैं, ये लीजिए हमारी नोटोकॉर्ड वापस आ गई। तो हमारी एम्ब्रियोनिक स्टेज में नोटोकॉर्ड होती है, एडल्ट में नोटोकॉर्ड नहीं होती है, पर हमारे पास एडल्ट में भी वर्टिब्रल कॉलम तो प्रेजेंट रहेगा। फाइन। तो मैंने आपको ये समझाने की कोशिश करी कि जो यूकोर्डेटा होते हैं या जो crania, in why are you calling them Craniata, because they have cranium. तो ब्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए क्रेनियम हो जाएगा, और नीचे ब्रेन के बाद जो हमारी नर्व कॉर्ड है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमारे पास वर्टिब्रल कॉलम हो जाएगा। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और अगर अभी भी नहीं समझ में आया, क्या करना चाहिए फिर उसके लिए? सी, हमारे पास ये बेटा इस तरह की, इस तरह की हमारे पास ये, अ, ध्यान से देखो आप, ये ऐसा स्ट्रक्चर होता है हमारे पास, एक वर्टिब्रा हुई है, है ना, क्लियर दिख रहा है, समझ में आया आप लोगों को? So this is one vertebra, इसको कॉपी करते हैं, फिर इसको पेस्ट करते हैं यहाँ पर, फिर इसको पेस्ट कर देते हैं यहाँ पर, ये एक और इसको पेस्ट कर देते हैं। तो ये देख सकते हो आप, ये अब हमारा इस तरह से क्या बन रहा है, इस तरह से हमारा वर्टिब्रल कॉलम बन रहा है। और इस वर्टिब्रल कॉलम के सेंटर में एक कैविटी है, तो बेटा उस कैविटी में से हमारी ये नर्व कॉर्ड जाएगी, ये, ये नर्व कॉर्ड यहाँ प्रेजेंट होगी। आया समझ में आया आप लोगों को? नर्व कॉर्ड यहाँ अंदर चल रही है आपकी, इस तरह से। क्लियर हो गया? तो I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। So that part is your vertebral column, vertebral column, and inside of the vertebral column we have nerve cord. Notochord इनके नीचे होती है, इस वर्टिब्रल कॉलम के यहाँ नीचे की ओर है, आप ध्यान दीजिए यहाँ पर नोटोकॉर्ड। और नोटोकॉर्ड साथ में हो नहीं हो, दोनों कंडीशंस आएगी। अब जब हम क्रेनिएटा पढ़ेंगे, ये यूकोर्डेटा पढ़ेंगे, तो इसमें आपको ऐसे एग्जाम्पल्स मिलेंगे कि कहीं कहीं तो वर्टिब्रल कॉलम और नोटोकॉर्ड बोथ आर परसिस्टेंट, और कहीं कहीं नोटोकॉर्ड एब्सेंट है, they have only vertebral column. I hope अब समझ में आ गया होगा। हम्म, तो लेट्स गो टू द, अभी हमारे पास टाइम है, let's go to the next. फिर से अभी मैंने आपको समझा दिया कि हम अब डिस्कस करने वाले हैं हमारे पास जो सेकंड नंबर का ग्रुप है, दैट इज यूकॉर्डेटा। और अब बताओ यूकॉर्डेटा को हमने क्या नाम दिया बच्चों? Urochordata is also known as Craniata. चलिए अब आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, क्या फीचर होगा इसमें? तो फीचर ये हो जाएगा कि इनके पास क्रेनियम होगा और क्रेनियम के साथ साथ इनके पास वर्टिब्रल कॉलम भी प्रेजेंट होगा। आगे मैं आपको समझाना चाहता हूं कि इसमें हमारे पास एक ही सब फाइलम है। Very good, very happy, at least thank God. हमारे पास जो प्रोटोकोर्डेटा थे, ये हमारे पास जो प्रोटोकोर्डेटा हैं, इनमें हमारे पास यूरोकोर्डेटा और सिफेलोकोर्डेटा नाम के दो सब फाइलम थे। एंड, uh, वेरी इंटरेस्टिंग कि जो यूकोर्डेटा है हमारे पास या जो क्रेनिएटा है, इनमें हमारे पास एक ही सब फाइलम है। कितना अच्छा हो गया, एक ही नाम याद करना पड़ेगा। So we have only one sub phylum and that one sub phylum is known as Vertebrata. Vertebrata. अब एक नई बात सिखाने जा रहा हूं। वर्टिब्रेटा एक ही सब फाइलम है। क्या कैरेक्टर्स होंगे इसके? कि भाई इसके वही कैरेक्टर होंगे जो यूकोर्डेटा के हैं, या यूकोर्डेटा क्रेनिएटा के वही कैरेक्टर होंगे जो वर्टिब्रेटा के, क्योंकि यूकोर्डेटा और क्रेनिएटा में हमारे पास एक ही सब फाइलम है वर्टिब्रेटा। कई लोग पता है क्या करते हैं, कई लोग ये समझ लेते हैं कि कोर्डेटा और Vertebrata is one and same thing, जो कि गलत है। Chordata and Vertebrata are not same thing. हमारे पास कुछ ऐसे कोर्डेट्स हैं जो वर्टिब्रेट्स नहीं हैं। चले पीछे चलते हैं, इस डायग्राम पर आओ। कोर्डेटा, कोर्डेटा में हमारे पास दो ग्रुप हैं, प्रोटोकोर्डेटा और यूकोर्डेटा। और जैसा कि अभी अभी बताया मैंने, इसमें आपके पास एक ही सब फाइलम है एंड that is vertebrata, है ना। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो यूरोकोर्डेट्स हुए और जो सिफिलोकोर्डेट्स हुए, no doubt they are chordates but they are not vertebrates. Clear हुआ, समझ में आई? ये कोर्डेटा में आते हैं यूरोकोर्डेटा और सिफिलोकोर्डेटा के मेंबर, पर ये वर्टिब्रेटा में नहीं आते हैं क्योंकि इनका तो अपना अलग ग्रुप है। They both are kept under Protochordata और एक्रेनिएटा, है ना। कुछ लोग ऐसे समझते हैं कि मैं जब कोर्डेटा की बात करता हूं तो कोर्डेटा का मतलब हो गया वर्टिब्रेटा। ऐसा नहीं है, कोर्डेटा का मतलब वर्टिब्रेटा नहीं होता है। हाँ, ये जितने भी वर्टिब्रेट्स हैं ये कोर्डेट्स हैं, नो डाउट, पर सारे के सारे कोर्डेट्स वर्टिब्रेट हों ये भी तो गलत है। हमारे पास दो ऐसे ग्रुप हैं, यूरोकोर्डेटा और सिफिलोकोर्डेटा, जिनको कंबाइनली हम प्रोटोकोर्डेट्स बोलते हैं। तो प्रोटोकोर्डेट्स की क्या खास बात है? They are chordates but they are not vertebrates. इसलिए हम यहाँ एक स्टेटमेंट देंगे कि all vertebrates are chordates but all chordates are not vertebrates. So all chordates are not vertebrates. Yashwant शाबाश, वेरी गुड। तो समझेंगे आप यहां पर, है ना। We should remember one point that, uh, All vertebrates, all vertebrates are chordates, no doubt, but all chordates, all chordates are not vertebrates. समझ गए आप? क्लियर हुआ? All vertebrates are chordates, very good. All vertebrates are chordates, but all chordates are not vertebrates. बिल्कुल सही बोल रहे हो बेटा। Every vertebrate is chordate, but, uh, every chordate is not vertebrate. Harshit Mundania, बिल्कुल बेटा शाबाश। So all vertebrates are chordates, but all chordates are not vertebrates. तो आगे से कभी-कभी कॉर्डेटा वर्टिब्रेटा लूजली बोलो, चलो एक बात समझ में आती, बट, uh, टेक्निकली बोला जाए तो ये स्टेटमेंट सही नहीं होता है। हम्म, गुड, शाबाश। कितना टाइम है अभी हमारे पास? <clears throat> थोड़ा टाइम और है और पढ़ेंगे हम आज। Let's talk about the subphylum Vertebrata. Vertebrata की क्या खास बात होगी बेटा? वही खास बात होगी, ये इनके पास क्रेनियम भी होगा और इनके पास वर्टिब्रल कॉलम भी होगा। एग्री? ये हो गया बेटा हमारे पास। अब हमारे पास ये जो सब फाइलम वर्टिब्रेटा है, स्केलेटल सिस्टम के बेसिस पर हमने इसको आगे फिर से दो डिवीजन बनाए हैं इसके। So now we have two more divisions. पहला ये डिवीजन है अब हमारे पास, ओके, पहला डिवीजन है हमारे पास एग्नेथा, एग्नेथा, और दूसरा डिवीजन है हमारे पास नेथोस्टोमेटा, एग्नेथा एंड नेथोस्टोमेटा। अब सुनो बच्चों, मेरे चेहरे की तरफ देखिए आप। हमारे पास एक क्रेनियम है, ये पूरा ब्रेन बॉक्स है, और ये जो मेरा चेहरा, इसको हम खोपड़ी कहते हैं, स्कल कहते हैं, स्कल। स्कल के दो पार्ट होते हैं, एक ऊपर की ओर हमारे पास क्रेनियम हो गया और नीचे की ओर हमारे पास यहाँ ये जो बोन्स आपको दिखाई दे रही है, these are facial bones, is it clear? ये चेहरे की लोअर जो, अपर जो, यहाँ पर ये जाइगोमेटिक बोन होती है, यहाँ पर हमारे पास मैक्सिला बोन होती है। So we have different type of bones on our face. तो अब हमें यहाँ बताना चाहता हूँ कि ये जो बोन्स आपको दिखाई दे रही है, which are basically known as jaw bones, ये लोअर जो, अपर जो, एग्नेथा, यहाँ ध्यान से सुनेंगे, ए का मतलब होता है एब्सेंट, और जो ये वर्ड है ना नेथा, नेथा का मतलब होता है जोज। तो हमारे पास जो एग्नेथा है, इनके पास जोज एब्सेंट होंगे। So they have, they don't have exactly jaws. ये होगा क्रेनियम होगा, they will definitely have vertebral column, but jaws absent. तो इसको थोड़ा सा नीचे करता हूँ मैं। एग्नेथा का क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर है? ओके, एग्नेथा का जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है बेटा, उसमें आपको ये ध्यान देना है कि they have क्रेनियम प्रेजेंट होगा, नो डाउट क्रेनियम प्रेजेंट होगा, वर्टिब्रल कॉलम भी प्रेजेंट होगा, लेकिन you should remember jaws absent है। क्लियर? जॉलेस या माउथ होगा उनके पास, लेकिन मुंह के वहां पर बोन्स नहीं होगी, तो ऐसा गोल गोल सा माउथ होगा उनका, है ना बेटा। वेरी इंटरेस्टिंग। तो एग्नेथा, क्रेनियम होगा no doubt because they are, we are including Agnatha into Vertebrata. तो क्रेनियम है, वर्टिब्रल कॉलम है, लेकिन ये जो वाली बोन्स होती है ना, फेशियल बोन्स, ये एब्सेंट है। So we have Agnatha. After that we have Gnathostomata. तो जो नेथोस्टोमेटा के मेंबर्स होंगे इनके पास नो डाउट क्रेनियम तो खैर प्रेजेंट होगा, they will definitely have their vertebral column, vertebral column भी प्रेजेंट होगा, और इनके पास जॉज भी प्रेजेंट होंगे। So that is why Gnathostomata name is given. याद रखें ये, ये जो वर्ड है ना नेथा, नेथा का मतलब होता है जॉज। तो Agnatha jaws absent, Gnathostomata jaws present. हाँ क्लियर बेटा, समझ में आया? चलिए इसकी बात तो अभी हम ख़त्म करते हैं एग्नेथा के बारे में, आपको आगे जाके बताऊंगा मैं कि एग्नेथा में बाद में पढ़ेंगे हम थोड़ा सा डिटेल में। एग्नेथा में हमारे पास दो क्लासेस है, दो क्लासेस है। यहाँ मैं पहले लिख देता हूँ कि एग्नेथा में हमारे पास दो क्लासेस है। एक क्लास का नाम होगा ऑस्ट्रेकोडर्माई, ऑस्ट्रेकोडर्माई, और दूसरी क्लास का नाम होगा साइक्लोस्टोमेटा, साइक्लोस्टोमेटा। बाद में बात करेंगे इनके बारे में। एग्नेथा जोज एब्सेंट होंगे, बिल्कुल एब्सेंट होंगे बेटा। नेथोस्टोमेटा में जोज प्रेजेंट होंगे। आप देख रहे हो जैसे जैसे कॉर्डेटा का इवोल्यूशन हो रहा है वैसे वैसे बेसिकली स्केलेटल सिस्टम का इवोल्यूशन हो रहा है। Protochordata में स्केलेटल सिस्टम सिर्फ नोटोकॉर्ड था, कोई बोन, कार्टिलेज, हाथ, पैर कुछ भी नहीं थे। क्रेनियम, वर्टिब्रल कॉलम कुछ भी नहीं था। अगला ग्रुप आया वर्टिब्रेटा, उनके पास क्रेनियम और वर्टिब्रल कॉलम आ गए, लेकिन जॉज नहीं आए, तो दे रिमेन एग्नेथा। फिर अगला ग्रुप आया that was Gnathostomata, cranium आया, वर्टिब्रल कॉलम आया, साथ साथ जॉज भी आ गए। समझ में आया? सो वी हैव नेथोस्टोमेटा। अब हमारे पास ये जो नेथोस्टोमेटा है, इस नेथोस्टोमेटा में हमारे पास दो सुपर क्लासेस है, not classes, there are two super classes. एक है हमारे पास super class Pisces, all fishes are included, super class Pisces. इनके पास क्रेनियम डेफिनेटली प्रेजेंट होगा, वर्टिब्रल कॉलम डेफिनेटली प्रेजेंट होगा, इनके पास जोज भी प्रेजेंट होंगे, क्रेनियम, वर्टिब्रल कॉलम, जोज। देखना मेरी तरफ, क्रेनियम, जोज, वर्टिब्रल कॉलम सब कुछ प्रेजेंट है फिशेज। लेकिन क्या उनके पास लिम्ब बोन्स है क्या? क्या उनके पास, उनके, उनके पास फिन्स है बेचारों के पास, उनके चलने के लिए हाथ या पैर नहीं है, मतलब इनके पास एक्चुअली लिम्ब नहीं होने के कारण लिम्ब बोन्स एब्सेंट है। सुपर क्लास पाइसेस, इसमें सारी फिशेज आती है। ओके, तो फिशेज की फिर हमारे पास तीन क्लासेज है। Super Pisces is a super class, और इस सुपर क्लास में हमारे पास तीन क्लासेज आएगी बेटा। So today we have three classes of fishes. एक एक्सटिंक्ट हो चुकी है प्लेकोडर्माई, प्लेकोडर्माई। दूसरी है हमारे पास कॉन्ड्रिक्थीज, कॉन्ड्रिक्थीज। ये नाम से परेशान मत होना आप, मैं इनको आपको डिटेल में कराऊँगा बेटा वापस, है ना। अभी तो जस्ट इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ मैं, आज याद रखें मैं सिर्फ आपको इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ। और तीसरी है ऑस्टिक्थीज, ये लीजिए। तो हो सकता है मैंने नाम भी अभी सही ढंग से नहीं लिखा है, डोंट वरी, नो प्रॉब्लम। आपको एक पूरा इस तरह का सिस्टमेटिक चार्ट मिलेगा। ओके, बना रखा है मैंने आप लोगों के लिए, टाइप किया हुआ है, तो वहाँ से इसको बाद में ड्रॉ भी करेंगे विद डायग्राम्स। मैं इसमें भी आपको समझाऊँगा। तो अभी आप तो जैसे जैसे सिखाता जा रहा हूँ वो सीखें आप ध्यान से। क्लियर हुआ, समझ में आया? तो हमारे पास सुपर क्लास पाइसेज है, फिशेज आती है उसमें सारी की सारी। फिशेज में क्रेनियम होगा, जोज होगा, वर्टिब्रल कॉलम होगा, पर उनके पास क्योंकि लिम्स नहीं होते तो लिम्ब बोन्स नहीं होगी उनके पास। Clear? Then we have another super class, another super class, and the another super class is Tetrapoda. So under jaws, jaws animal जितने भी हैं नेथोस्टोमेटा, उनको हमने दो सब क्लासेस में डिवाइड किया, super class Pisces and super class Tetrapoda, है ना। और टेट्रापोडा, टेट्रा मतलब चार, पोडा मतलब लेग्स, मतलब टेट्रापोडा में हमारे पास लिम्ब बोन्स आ जाएगी, चार limb bones, two upper limbs and two lower limbs, या फोर लिम्स और हाइंड लिम्स। इसका मतलब अब इनके पास टेट्रापोडा में क्रेनियम होगा, वर्टिब्रल कॉलम होगा, जोज होंगे, और जोज के साथ साथ they will be having limb bones. और सुपर क्लास टेट्रापोडा में हमारे पास फिर चार क्लासेज हैं, तो क्लासेज हम इसी लेवल पर बना देते हैं। There are four classes, Amphibia, Reptilia, Aves and mammals. समझ में आया आपने?
यस सर, टू, हाँ आपने ये सब पहले पढ़ा हुआ है, कईयों ने, कईयों ने नहीं पढ़ा हुआ है, तो ये बेटा मैंने अभी आपको ओवरऑल क्लासिफिकेशन बनाए के बता दिया है ना। अच्छा, करण ने पूछा है कि सर इस चार्ट को क्या बोलते हैं? इस चार्ट को कुछ नहीं बोलते हैं, तो मैंने बनाया है चार्ट, और it is a overview of classification of chordates. Chordata का ओवरव्यू है क्लासिफिकेशन का, है ना। तो <clears throat> आज इतना ही करेंगे हम लोग। मैंने आपको एक बार जस्ट और आ, आप इस फ्लो चार्ट को बना लीजिए अगर आपके पास टाइम होता है तो, ठीक है ना बेटा। और फिर हम क्या करेंगे, कल जो हमारी क्लास होगी उसमें हम इंडिविजुअली सबकी बात करेंगे। हम्म, बिल्कुल आपको ये लिखना होगा, ड्रॉ करना पड़ेगा, बिना बनाए तो कैसे काम चलेगा आप लोगों का। आ, अनुनय ने पूछा है कि what is meaning of डर्माई। डर्माई का मतलब स्किन होता है, डर्मो वर्ड कहीं आ रहा है मीन्स स्किन। तो what have you seen so far, कि जैसे जैसे हम कॉर्डेटा के क्लासिफिकेशन में आगे बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे बोन्स, लिम्स, इनका सबका इवोल्यूशन हो रहा है। सो, हमारे पास एक, एक हमारे पास डिवीजन है एग्नेथा, जोज एब्सेंट होते हैं, इसको हम, इसमें क्रेनियम होगा, वर्टिब्रल कॉलम होगा, जोज इनमें एब्सेंट होते हैं। बेटा इसमें कितनी क्लासेस है? दो क्लासेस है, ऑस्ट्रेकोडर्माई और Cyclostomata. Then we have another super class, super class Pisces and super class Tetrapoda. Pisces में सारी फिशेज आएगी, true fishes, all true fishes, क्योंकि उनके पास जोज होते हैं। तीन क्लासेस है, प्लेकोडर्माई, कॉन्ड्रिक्थीज और ऑस्टिक्थीज। बेटा ये इसमें से प्लेकोडर्माई तो एक्सटिंक्ट हो चुकी है। सुपर क्लास टेट्रापोडा, टेट्रापोडा मतलब फोर पेयर है ना, टू पेयर या फोर लिम्स होंगे हमारे पास, cranium, vertebral column, jaws and limb bones are present. ए राम का मतलब समझ जाना आप, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एवीज और मैमल्स। करेक्ट बेटा, गुड। और ये जो पीछे वाला चार्ट है हमारे पास, तो डेफिनेटली इसकी रिक्वायरमेंट रहती है बेटा, तो कल जब आप क्लास में आओगे ये चार्ट बना के आओगे। And I am going to share this chart with you today. आज मैं ग्रुप में ये जो फ्लो चार्ट है, ये डायग्राम है, ये मैं पहले ही भेज दूंगा, तो आप इसको बना के रखेंगे बेटा, है ना। ओके बच्चों, थैंक यू वेरी मच, आज के लिए इतना ही।